अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नईम अख्तर, चैनल Medicine Knowledge के साथ। आज का जो टॉपिक है Asthotifen Syrup, इसका जो फार्मूला है केटोटाइफिन, इसका फार्मूला है फॉर अस्थमा ट्रीटमेंट। ये दमा के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ख़ास करके सिरप को बच्चों में इस्तेमाल किया जाता है और इसकी टेबलेट जो आती है वो बड़ों के लिए इस्तेमाल की जाती है। ये 60 एम एल में सिरप आता है, 60 एम एल में, और इसको बनाने वाली जो कंपनी है ज़ाफ़ा फार्मास्यूटिकल इसको तैयार करती है। इसकी जो प्राइस जो है आजकल जो है 57 रुपीज़ यानी सत्तावन रुपया इसकी प्राइस है। कल प्राइस कोई और हो, कोई भी हो सकती है, क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा रेट इंक्रीज़ हो रहे हैं। ये जो सिरप है बच्चों के लिए है और अस्थमा में यानी दमा के लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल इसको किया जाता है। बहुत अच्छा है, सांस की जुमला तकालीफ को ये ख़त्म करता है। शदीद खांसी के लिए बहुत इस्तेमाल किया जाता है। खांसी जब बहुत ज़्यादा तेज़ होती है, शदीद होती है, उस सांस में बहुत ज़्यादा जब दिक्कत होती है तो इसको यूज़ किया जाता है। यानी अस्थमा का एक बेहतरीन ये इलाज भी है। सांस लेने में शदीद तकलीफ़ हो तो ये सिरप डॉक्टर इसको बहुत ज़्यादा सजेस्ट करते हैं। इसी फार्मूले का एक और भी आता है जो उसका नाम रेटोफेन होता है और इसको जो बनाने वाली कंपनी राफा फार्मा है। इसके अलावा इसके सांस में जो जब जकड़न होती है, तकलीफ़ होती है और रात को बच्चा सो नहीं सकता तो उसको इसको बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है और बहुत फ़ायदा होता है। एक बात मैं आपसे कहूँगा कि अगर इसके देने से जो आपकी इसकी जो खुराक आप उसको देंगे, अगर उससे फ़ायदा ना हो तो आपको इसकी मिकदार बार बार देना हरगिज़ भी नहीं है। इससे आपको बहुत ज़्यादा एहतियात करना पड़ेगा, अवॉइड करना पड़ेगा कि आपको बार बार ये देना नहीं है। जिस तरह से आपको डॉक्टर कहता है आपको उसी तरह से देना है। इसके साइड इफ़ेक्ट्स आप गौर से सुनिएगा, इसमें बहुत ज़्यादा नींद आती है। एक तो ये बात आप ज़हन में रख लें कि आपको अगर डॉक्टर कहता है कि आधा चम्मच देना है तो आपको इससे मिकदार को नहीं बढ़ाना है हरगिज़ भी, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा नींद होती है। इसके अलावा जो इसकी जो जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं, दिल की धड़कन यानी पाल्पिटेशन का प्रॉब्लम होता है। और इसके अलावा जो इसकी इसका एक और साइड इफ़ेक्ट होता है, बुखार इससे निकलता है। अक्सर इसका साइड इफेक्ट ये बहुत ज़्यादा देखा गया है। जब भी केटोटाइफिन फार्मूले की कोई मेडिसिन इस्तेमाल की जाती है, आस्टोटाइफिन होती है या रेटोफिन होती है, तो उससे बुखार होता है। उसके अलावा गनूदगी होती है, सर में दर्द होता है। ये इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं। साइड इफ़ेक्ट्स ज़्यादा होने की की वजह से मैं आपको इसका डोज नहीं बताऊंगा, क्योंकि इस ये डॉक्टर की आप एडवाइस से ही आप इस्तेमाल करें। और ये मैंने आपको पहले ही बता दिया कि आपको डोज बढ़ाना हरगिज़ भी नहीं है। मुझे उम्मीद है मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आइंदा आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मैं अगली वीडियो में किसी और टॉपिक पर हाजिर हूँगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।